वैसे तो गोवा को खूबसूरत बीच और पार्टी वाइब्स के लिए जाना जाता है, लेकिन इन दिनों गोवा, खास तौर से नॉर्थ गोवा का नाम सुनते ही जहन में एक ही केस घूम रहा है, suchana Seth case. 6 जनवरी को नॉर्थ गोवा में एक महिला एक रेंटेड सर्विस अपार्टमेंट में अपने 4 साल के बच्चे के साथ पहुंची। 8 जनवरी को टैक्सी से बेंगलुरु के लिए निकल गई। बच्चा ना उसकी गोद में था और ना ही उसकी उंगली पकड़े हुए। बच्चे की लाश उसके बैग में पड़ी थी। अपने 4 साल के मासूम को मौत के घाट उतारने का आरोप लगा एक मां पर। आरोपी मां का नाम सूचना सेठ है, जो कि चर्चित स्टार्टअप the mindful AI lab की सीईओ है, AI एथिक्स एक्सपर्ट और डाटा साइंटिस्ट है। ऐसा क्या हुआ कि एक मां के आंचल पर अपने ही बच्चे के खून के दाग आए? goa murder case में एक के बाद एक अपडेट सामने आ रही है। जिस रेंटेड अपार्टमेंट में सूचना ठहरी थी, वहां के स्टाफ ने टाल पर खून के धब्बे देखे, जिसके बाद पुलिस को बुलाया था। जिसके बाद पुलिस ने मामले की तफ्तीश करनी शुरू कर दी थी। कड़ी कड़ी जोड़ते हुए सूचना तक पहुंचे और बच्चे की लाश बैग में मिली। पुलिस मामले की जांच कर रही है। अब पुलिस को एक हैंड रिटन लेटर मिला है। इस लेटर में क्या लिखा है ये भी जान लेते हैं। दरअसल goa police को उस सर्विस अपार्टमेंट से जो लेटर मिला है, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक उस खत में लिखा है कि मैं अपने पति को बेटे से मिलने वाला कोर्ट का आदेश बर्दाश्त नहीं कर सकती। हालांकि अभी ये नहीं पता चल पाया कि लेटर लिखा किसने। वहीं गोवा से बेंगलुरु तक जिस टैक्सी में सूचना ने सफर किया, उस टैक्सी के ड्राइवर ने बहुत कुछ पुलिस को बताया है। टैक्सी ड्राइवर ने क्या कहा? news18 द्वारा एक्सेस किए गए स्टेटमेंट में टैक्सी ड्राइवर रेजॉन डिसूजा से पूछताछ के दौरान जानकारी सामने आई। ड्राइवर का कहना है कि बेंगलुरु जाते समय पुलिस स्टेशन पर रुकते समय भी महिला ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी और ना ही तब जब पुलिस को बैग में बच्चे का शव मिला। पुलिस को दिए गए अपने बयान में ड्राइवर डिसूजा ने कहा कि उसे आधी रात के आसपास सूचना की बुकिंग मिली थी। समय को देखते हुए डिसूजा ने अधिक किराया बताया था, लेकिन सूचना ने 10 मिनट के अंदर ही बुकिंग कंफर्म कर दी थी। ड्राइवर ने बताया कि वो यात्रा के लिए एक और ड्राइवर को साथ ले गया था क्योंकि लंबी यात्रा थी। उसने बताया कि सूचना का सामान कार में लोड करते समय उसने असामान्य रूप से भारी बैग का जिक्र किया, जिसके जवाब में सूचना ने कहा कि बैग में एंटीक्स और ग्लासेस हैं। कुछ घंटे बाद वह चौला घाट पहुंचे। पास में एक दुर्घटना के कारण भारी ट्रैफिक जाम में फंस गए। उस समय डिसूजा ने सूचना को सुझाव दिया कि वह हवाई अड्डे पर ड्रॉप कर देगा, जो कि करीब था, क्योंकि जाम 4 घंटे के बाद ही खुल पाएगा। लेकिन सूचना ने कार में ही रहने के लिए कहा। रास्ते में वे गोवा कर्नाटक बॉर्डर पर खाने पीने के लिए रुके, लेकिन सूचना गाड़ी से नहीं उतरी।
वहीं दूसरी तरफ गोवा में होटल के कर्मचारियों ने तौलिए पर खून के धब्बे देखने के बाद पुलिस को सूचित किया, जिसके बाद goa police के कांस्टेबल ने सूचना से बात की और बेटे के बारे में पूछा। ड्राइवर के मुताबिक सूचना ने आराम से एक स्थानीय पता बताया और कहा कि बच्चा दिए गए पते पर ही है। लेकिन जब पता फर्जी निकला तो पुलिस इंस्पेक्टर ने डिसूजा को फोन किया और कोंकणी में बात की ताकि सूचना सेठ सतर्क ना हो जाए। पुलिस ने डिसूजा को तुरंत अगले पुलिस स्टेशन जाने के लिए कहा। समय निकलने और पास के पुलिस स्टेशन के बारे में जानने के लिए ड्राइवर रास्ते में एक रेस्टोरेंट पर रुका। उसने अपने दोस्त को सूचना पर नजर रखने के लिए कहा। सूचना ने डिसूजा के दोस्त से इस दौरान पूछा कि वो कहाँ गया, तो दोस्त ने जवाब दिया कि बाथरूम यूज करने। इसके बाद ड्राइवर सूचना को पुलिस स्टेशन ले गया। उस समय भी सूचना ने कोई रिएक्शन नहीं दिया। पुलिस स्टेशन के अंदर जब पुलिस ने सूचना का लाल बैग खोला तो 3-4 कपड़ों के नीचे मरे हुए बच्चे का हाथ दिखा। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक बच्चे की मौत दम घुटने से हुई। कहा जा रहा है कि या तो किसी कपड़े या तकिए से उसका दम घोटा गया है।